So hello friends, welcome back to my channel Trader Shifu. तो आज के इस वीडियो में अपन करने वाले हैं दो बातें। सो, पहले आपको वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अपन करेंगे EMA20 को यूज़, जो अपनी एडवांस सीरीज़ का एक कॉन्सेप्ट है और वो लास्ट कॉन्सेप्ट है, वो उसके बाद में अपन कैंडल रीडिंग के ही वीडियो पे ट्रेड करेंगे। देन अपन इसमें कैंडल रीडिंग को भी अप्लाई करेंगे, क्योंकि EMA20 पे कभी अपन ट्रेड करते ही नहीं है। सो, अब मैं आपके कॉन्सेप्ट तो यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। सो यहाँ पे सबसे पहले अपन INDICATOR को मार्केट में प्लेस कैसे करना है वो देखते हैं। तो सिंपली जाना है INDICATOR में, देन यहाँ पे मूविंग एवरेज करके एक आपको ऑप्शन शो करेगा, उसको जैसे ही क्लिक करोगे देन आपके सामने ये पांच यहाँ पे शो करेंगे। इनमें से आपको एक को चूज़ कर लेना है जो है ईएमए को। देन यहाँ पे जो पीरियड है इसको यहाँ पे ट्वेंटी का कर लेना है। देन कलर को येलो या जो भी आपके अकॉर्डिंग चूज़ करना है वो कर ले, जिससे कि आपको जो है मार्केट में ये विजिबली शो कर जाए। देन अब आपको मैं बता दूं कि आपको EMA20 के बेस पे अपन कभी भी ट्रेड नहीं करते हैं। ये अपने लिए एक परफेक्ट साइन का होता है। जैसे सपोज यहाँ पे मार्केट ने मूवमेंट दे रहा है, देन यहाँ पे इसने support का एरिया ड्रॉ किया है, मतलब यहाँ पे सो यहाँ पे मैं बैक में आपको कोई पॉइंट बताता हूँ जिससे कि आपको प्रॉपर समझ समझा दूँ। सो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो अभी तो मार्केट बहुत ख़राब है, लेकिन आप अगर थोड़ा बैक में आओगे, क्यों मार्केट ख़राब क्यों है वो भी मैं आपको प्रॉपर बता दूंगा, क्योंकि मार्केट यहाँ पे गैप अप गैप डाउन जो भी इस टाइम पे ट्रेड कर रहे हैं, मैं अभी ट्रेड कर रहा हूँ दस दस बजे, सो टेन पी एम पे मैं ट्रेड कर रहा हूँ। सो जो भी नाइट में ट्रेड करते हैं उनको पता ही होगा कि मार्केट जो है वो वॉलेटिलिटी कितनी ज़्यादा होती है। सो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो सपोज़ मार्केट यहाँ पे डाउन साइड की रैली दिखा रहा था, देन अपन ने यहाँ पे एक support का जो लेवल है वो यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। देन यहाँ पे ईएमए ने भी अपन को बता दिया, जो EMA20 का INDICATOR अपन ने प्लेस किया था उसने बता दिया कि यहाँ से इसने रिजेक्शन ले रहा है, मतलब यहाँ पे एक सक्सेसफुली ग्रीन के साइड में जा सकते हैं। सो दो से तीन सिनेरियो के बेस पे अपन ईएमए को भी कंसिडर करके एक ट्रेड प्लेस करते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ईएमए पे यहाँ पे बन रहा है तो अपन ट्रेड प्लेस कर लें। और ये तो मैंने बैक टेस्टिंग किया तो यहाँ पे आपको शो कर रहा है, अदरवाइज अगर आप न्यू ट्रेडर हो और मार्केट में अगर इसको बनता हुआ देखोगे तो लाइव मार्केट में आप ट्रेड कर ही नहीं पाओगे। सो अब मैं आपको लाइव मार्केट में भी बता देता हूँ। सो अब आपको लाइव मार्केट में यहाँ पे दिख रहा है कि जैसे ये इसने यहीं पे क्लोजिंग दिया है तो आपको यहाँ पे अप साइड की ट्रेड प्लेस करनी चाहिए, लेकिन जो ओवरऑल मार्केट का ट्रेंड है वो यहाँ पे डाउन जाने का है, क्योंकि ओवरऑल मार्केट को इस वी पैटर्न को भी तो फॉर्मेशन को कंप्लीट करना है। सो आपको ओवरऑल सभी चीज़ों को इंक्लूड करना है। देन ईएमए को भी एक स्ट्रॉन्ग साइन की तरह यहाँ पे कंसिडर करना है। एक EMA20 के बेस पे ही ट्रेड प्लेस नहीं करना है। अगर आप सपोज एक ट्रेड को विन भी कर लोगे तो भी ये हाई चांसेस है कि आप दूसरे ट्रेड को लॉस कर दो।
सो आप देख सकते हो मार्केट में जो वॉलेटिलिटी है वो यहाँ पे कितनी ज़्यादा है। सो यहाँ पे अपन इसको टाइम को स्विच करके मैं यहाँ पे टेन सेकेंड की डाउन की ट्रेड प्लेस लूँगा। अगर ये हरी बन रही है, मतलब ग्रीन कैंडल ही बन रही है, तो अपन सक्सेसफुली एक सौ थ्री टू वन। सो यहाँ पे मैंने टेन सेकेंड की डाउन की ट्रेड प्लेस कर दी है और ये ट्रेड अपनी एक SURESHOT विन होगी क्योंकि ये रेड मतलब ये ग्रीन की कैंडल बन ही नहीं सकती। सो अपनी ये ट्रेड विन हो चुकी है और अपने अकॉर्डिंग इसको एक रेड कैंडल बनना चाहिए था, तो भी अपनी जो ट्रेड है वो यहाँ पे अपन विन कर चुके हैं। सो टेन सेकेंड की ट्रेड प्लेस करने का रीज़न बहुत ही क्लियर है क्योंकि जो EMA20 है वो मार्केट में ऐसे वो कभी भी वर्क नहीं करता। लाइव मार्केट में आप इसके बेस पे ट्रेड कर ही नहीं पाओगे। सो यहाँ पे इसने वर्क किया है तो अपने लिए ये एक जो क्या कहते हैं लकी मूवमेंट है। ये अपने अकॉर्डिंग वर्क नहीं कर रहा है, यहाँ पे ये एक एरर कैंडल दे रहा है। सो अपन ने ओवरऑल वी पैटर्न का सोचा था, लेकिन यहाँ पे जो इस ये मूवमेंट दे रहा है वो एम पैटर्न का दे रहा है। सो शायद इससे कि इसकी वजह से भी यहाँ पे ये ट्रेड को अपनी विन करा सका है। सो आपको ये बात तो बता दूँ, यहाँ पे अपन ट्रेड विन कर चुके हैं, तो ये नहीं है कि मैं आपको अब ट्रेड विन कर ली तो आपको ट्रेड विन करने के अकॉर्डिंग बताऊँ। जो रियल नॉलेज है वही आपको बता रहा हूँ। ये अभी मार्केट मूवमेंट फास्ट दे रहा है, दैट्स वाई यहाँ पे ये कुछ भी फॉलो नहीं कर रहा है। सो आज अपन मार्केट में ऑपोजिट ट्रेड करेंगे। सो जब तक मैंने यहाँ पे देखा तो मार्केट कुछ भी मूवमेंट नहीं कर रहा है। अपन की जो कलर पैटर्न है उसको भी यहाँ पे कुछ भी फॉर्मेशन को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। Then EMA20 का यहाँ पे सपोर्ट नहीं लेना चाहिए था क्योंकि यहाँ पे ओवरऑल टारगेट इस पॉइंट तक था, फिर भी यहाँ पे सपोर्ट लिया, मतलब ऑपोजिट चल रहा है मार्केट, अपने अपने जो ट्रेड प्लेस कर रहे हैं उसके अपोजिट चल रहा है। तो अपन भी मार्केट के साथ में चलेंगे। मार्केट अगर ऑपोजिट चल रहा है तो अपन को भी मार्केट के साथ ही चलना होगा, क्योंकि अगर आप भी मार्केट के ऑपोजिट चलोगे तो आपके लॉस ही लगेगा। सो अब यहाँ पे अपन देखते हैं, अगर मार्केट सही रहा, जैसे यहाँ पे अपन का जो मूवमेंट है वो यहाँ पे सही हो रहा है, जैसे यहाँ पे क्लोज दिया तो यहाँ पे ओपन दे रहा है, देन यहाँ पे भी थोड़े बहुत गैप डाउन है, लेकिन ओवरऑल जो मार्केट का ट्रेंड है वो भी यहाँ पे सही है। सो यहाँ पे अपन देखते हैं कि बैक में कोई लेवल है। सो बैक में कोई लेवल भी नहीं है। देन यहाँ पे अपन एक सक्सेसफुली बाइंग के साइड में जा सकते हैं। सो ओवरऑल मार्केट का ट्रेंड तो डाउन का है, इसमें अगर बाइंग का प्रेशर आया तो अपन ट्राई कर सकते हैं। सो इसमें ओवरऑल एक बाइंग का प्रेशर आ रहा है, देन अपन एक सक्सेसफुली बाइंग के साइड में जा सकते हैं। सो यहाँ पे अपन का बाइंग के साइड में जाने का जो रीज़न है वो बहुत ही क्लियर है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इसमें एक लास्ट में बाइंग का प्रेशर आया था जैसा मैंने बोला है। देन यहाँ पे जो कलर का फॉर्मेशन हो रहा है वो आपको प्रॉपर बता देता हूँ। अगर एक जैसे यहाँ पे इस कैंडल के अंदर ये सभी कैंडल मूवमेंट दे रही है, देन यहाँ पे कलर पैटर्न का फॉर्मेशन होना शुरू हो गया है।
सो इसके बाद में यहाँ पे एक शॉर्ट शॉर्ट ग्रीन की कैंडल आनी चाहिए, क्योंकि कभी भी मार्केट अगर एक ट्रेंड में मूवमेंट कर रहा है देन अगर किसी लेवल का ब्रेकआउट करता है तो वैसे तो यहाँ पे कंटिन्यू जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इसमें एक बाइंग का प्रेशर आया था तो उसको देखते हुए अपन एक बाइंग के साइड में जाने का डिसीजन लिया था। मार्केट को अपोजिट जाने का मेरा कोई यहाँ पे सही डिसीजन नहीं था, लेकिन फिर भी अगर बात करें तो इतना डाउन आने के बाद में एक बात को सपोज, एक बात को सोचो। अब मैं आपको यहाँ पे सही जो नॉलेज है वो यहाँ पे देना चाहता हूँ। अगर मार्केट इतना डाउन साइड की रैली दिखा रहा है, मतलब आप, मैं चार्ट को थोड़ा और जूम इन करता हूँ देन आपको बताता हूँ। सो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट इस पॉइंट से डाउन आना शुरू किया, मतलब जो सेलर है वो मार्केट में इतने अग्रेसिव हैं, लेकिन कभी ना कभी तो सेलर भी यहाँ पे जो मार्केट है उसका मूवमेंट को छोड़ेंगे। यहाँ पे मार्केट ने सस्टेन किया, देन यहाँ से भी ब्रेकआउट दिया। सो हाई चांसेस है कि अब जो ये लेवल है यहाँ से मार्केट रिजेक्शन लेना शुरू करे। तो यहाँ पे जो अपन को इसमें एक बाइंग का प्रेशर आया था, दैट्स वाई अपन ने यहाँ पे बाइंग के साइड जाने का डिसीजन लिया और अपन इस कैंडल पे भी SURESHOT बाइंग की साइड में जा सकते हैं। तो थर्टी सेकेंड की अपन एक बाइंग की ट्रेड प्लेस करते हैं। सो मैंने इस कैंडल पे भी बाइंग के जाने का डिसीजन क्यों लिया वो आपको प्रॉपर बता देता हूँ। सो अपने यहाँ पे एक रेड की कैंडल बननी चाहिए थी, जो मैंने आपको बैक में एक strategy बताई थी कि अगर डाउन ट्रेंड में एक सेलर बाइंग की कैंडल बने जो वीक हो तो सेलर के साइड में जाओ, लेकिन ये बाइंग की कैंडल वीक नहीं है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैंडल है। ये एक हैमर कैंडल बनी है, वो भी इतने मार्केट डाउन जाने के बाद में। अगर बैक में देखोगे तो ये एक हैमर कैंडल नहीं है, देन ये भी एक हैमर कैंडल नहीं है, ये दोनों इनडिसीजन कैंडल है। देन इस कैंडल को अगर आप देखोगे तो ये एक परफेक्ट हैमर कैंडल है। सो अपन ने यहाँ पे इतनी सेलिंग आने के बाद में एक अप साइड की ट्रेड प्लेस करने का डिसीजन लिया था। सो अपन Back To Back जो अपनी ट्रेड है वो यहाँ पे विन कर रहे हैं क्योंकि अपन कम टाइम में ट्रेड कर रहे हैं। जब भी मार्केट मूवमेंट फास्ट दे तो आप ये ट्राई करो कि जो मूवमेंट फास्ट दे रहा है तो आप भी फास्ट तरीके से मार्केट से पैसा निकाल लो। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो ट्रेड ही मत करो। देन मुझको यहाँ पे एक्सपीरियंस था, देन मुझको यहाँ पे जो मार्केट का मूवमेंट था वो मैंने यहाँ पे पूरा कैप्चर किया। अगर मैंने आपको बताया कि मार्केट पूरा डाउन साइड की रैली दिखाने के बाद में एक हैमर कैंडल बना रहा है तो नेक्स्ट SURESHOT ग्रीन की कैंडल बननी चाहिए, लेकिन इसमें सडनली पहले एक सेलिंग का प्रेशर आया था क्योंकि मार्केट है वो यहाँ पे ओवरऑल जो भी बायर है या मार्केट वॉलेटिलिटी में होता है तब वो ओवरऑल जो लॉस होता है वो करवाने की ज़्यादा यहाँ पे सोचता है। मतलब मार्केट सभी न्यू ट्रेडर का, प्रो ट्रेडर का जो भी होता है वो लॉस करवाने की सोचता है, लेकिन अपन मार्केट में कम टाइम में ट्रेड करके यहाँ पे पैसे जनरेट कर लेते हैं। सो, इस पे मैं डिटेल वीडियो लेके आऊँगा जिसमें मैं आपको प्रॉपर बताऊंगा कि अपन को जैसे ट्रेड मिले अपन को वैसे ट्रेड करना है, अपन को ओवरऑल मार्केट से प्रॉफिट लेके ही निकलना है। तो मैंने यहाँ पे जैसे देखा कि यहाँ पे एक बाइंग की कैंडल बनी, लेकिन यहाँ पे सपोर्ट का लेवल बन चुका है क्योंकि ओवरऑल ये एक हैमर कैंडल बनी है इतने डाउन ट्रेंड के बाद में।
देन यहाँ पे इसमें एक ये यहाँ पे सेलिंग की कैंडल इसने बनाया है क्योंकि यहाँ पे जब जो भी ट्रेड है वो सब यहाँ पे बाइंग की ट्रेड प्लेस करेंगे नेक्स्ट कैंडल पे, लेकिन फिर भी अपन ने 10 सेकंड की ट्रेड प्लेस की क्योंकि ये यहाँ पे नीचे बन रही थी। दैट्स वाई मुझको यहाँ पे पता था कि इस लेवल का ब्रेकआउट कर ही नहीं सकती। सो यहाँ पे इस लेवल का ये ब्रेकआउट कर ही नहीं सकती। ये दोनों लेवल यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है क्योंकि इस लेवल से मार्केट में बाहर आना शुरू किए थे। तो जैसे ही कैंडल यहाँ पे आई तो अपन एक अप साइड की ट्रेड प्लेस कर दी और वो भी 10 सेकंड की। सो आप देख सकते हो अगर यहाँ पे आप लॉस करते हो तो यहाँ पे आप शॉर्ट शॉर्ट विन कर लेते हैं। सो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अपन ने कैंडल रीडिंग भी कर ली और जो EMA20 का कॉन्सेप्ट है वो भी आपको मैंने प्रॉपर समझा दिया है। अपन ई एम ए पे कभी ट्रेड नहीं करते। अगर ओवरऑल मार्केट सही हो देन एक लेवल भी हो, जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक लेवल भी है। सो यहाँ पे मैं थोड़ा और बैक में लाता हूँ। देन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ओवरऑल एक लेवल भी है, यहाँ पे रेजिस्टेंस पॉइंट का लेवल है। देन यहाँ पे एक रेड ने क्लोज दिया एग्जैक्ट इसी पॉइंट पे। सो आप एक रिवर्सल के लिए जा सकते थे जो अपन जाते और विन कर लेते। लेकिन इसके लिए आपको 2 से 3 बातों का ध्यान रखना है कि जो मार्केट का मूवमेंट है वो एकदम सही तरीके से हो, देन जो आपने प्लेस किया है support and resistance उसको भी ढंग से प्लेस किया हो। सो उसके लिए पूरी सीरीज़ को देख लेना। एंड आई होप आपको ये वीडियो भी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। So okay friends, thanks for watching.